corona vaccine से जुड़े हुए आठ अपडेट्स आपके साथ ये वीडियो में शेयर करूंगा, तो वीडियो को पूरा ज़रूर से देखें। नए हो, पहली बार अगर चैनल पे आए हो तो चैनल को कर दो सब्सक्राइब और साथ ही दबा दो बेल के आइकन को ताकि आप कोई भी अपडेट मिस ना करो। एक रिक्वेस्ट और करना चाहूँगा कि वीडियो देखने के बाद वीडियो को शेयर ज़रूर से करें, क्योंकि ये अपडेट सब लोगों तक पहुँचे वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहले अपडेट की तरफ चलते हैं जो जुड़ा हुआ है government ऑफ इंडिया के डिसीजन के साथ। तो यहाँ पे सारे ग्रुप्स के लिए वैक्सीनेशन जो है वो जल्दी नहीं डिसीज़न, उसके लिए डिसीज़न जो है वो जल्दी नहीं लिया जाएगा। मेरा ऐसा मानना है कि अगर सिचुएशन को कंट्रोल करना है तो ऑल एज ग्रुप मतलब 18 प्लस सभी को एलिजिबल कर देना चाहिए जिस पे ट्रायल्स परफॉर्म हुए थे। लेकिन government ऑफ इंडिया का कहना है कि साइंटिफिक पर्सपेक्टिव्स है जिसकी वजह से जो है वो ये डिसीज़न जल्दी तो नहीं लिया जाएगा। तो ये हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जुलाई या फिर अगस्त में या फिर सितंबर, तीन महीने में से एक महीने में होता हमें दिख सकता है। एनी टाइम सून जो है वो नहीं होने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट के ऊपर जो जुड़ा हुआ है ऑक्सफोर्ड के साथ। तो ऑक्सफोर्ड ने जो है अपने ट्रायल्स बच्चों पे रोक दिए हैं क्योंकि काफ़ी ज़्यादा डेटा कलेक्ट हो रहा है Blood Clotting issue का, तो इसी वजह से जो है उन्होंने ये ट्रायल्स को पॉज कर दिया है। बच्चों पे अब इसके ट्रायल्स नहीं होंगे। आगे बढ़ते हैं, जुड़ा हुआ है एस I I के सी ई ओ के एक इंटरव्यू के साथ। ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा है, ऐसा बोलना पब्लिकली ये गट्स चाहिए। बेसिकली यहाँ पे क्या कहा गया है अदार पूनावाला जी के द्वारा, उन्होंने कहा है हमने government ऑफ इंडिया को जो है वो अब तक हंड्रेड मिलियन डोजेज जो है वो प्रोवाइड कर दी है, दस करोड़, ऑलमोस्ट सिक्सटी मिलियन डोजेज जो है, सिक्स करोड़ डोजेज वो हमने एक्सपोर्ट कर दी है। उन्होंने कहा है government ऑफ इंडिया को जो डोजेज दिए गए हैं वो अप्रॉक्सीमेटली जो है वो एक सौ पचास से एक सौ साठ रुपये के प्राइस पॉइंट पे दिए गए हैं। उन्होंने कहा है कि ऐसा नहीं है कि इससे हम प्रॉफिट नहीं बना रहे, हाँ प्रॉफिट बना रहे हैं लेकिन इतना नहीं बना रहे कि भाई हम उसे री इन्वेस्ट करें, और जो हमारी इंडिया की रिक्वायरमेंट है उसे पूरी करने के लिए एक और फैसिलिटी चाहिए और जिसके लिए थ्री थाउजेंड करोड़ का इन्वेस्टमेंट जो है वो करना पड़ेगा। ये काफ़ी बड़ा इन्वेस्टमेंट है। अगर मानिए वो करते भी है तो वन फिफ्टी और वन सिक्सटी रुपीज़ के प्राइस पॉइंट पे वैक्सीन सेल करके वो इतना प्रॉफिट नहीं कमा पा रहे हैं जिससे वो रिकवर भी अपनी कॉस्ट जो है वो कर पाए। एक ही सॉल्यूशन है वैक्सीन को कमर्शलाइज करना। अभी के लिए जो हो रहा है, क्या हो रहा है, Serum Institute India government of India को सप्लाई कर रही है, government ऑफ इंडिया रूल कर रही है कि भाई किसे देना है किसे नहीं देना है। एक और चेन का होना ज़रूरी है जहाँ पे प्राइवेट सेक्टर जो है वो प्ले मार्केट में आए और वो डायरेक्टली सेल करे कि भाई fifteen hundred rupees पर डोज, टू थाउजेंड रुपीज़ पर डोज, तब जाके कंपनीज जो है वो प्रॉफिट कमाएगी। और ये बिल्कुल क्लियर बात है और सभी के सामने है। तो आपका क्या सोचना है कमेंट सेक्शन मुझे ज़रूर से बताइए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट के ऊपर जो जुड़ा हुआ है जो बिडेन यूनाइटेड स्टेट्स के साथ, तो उन्होंने जो है वो सारे अमेरिकन्स को, मतलब सारे एडल्ट्स अमेरिकन्स को जो है वो corona vaccine के लिए एलिजिबल कर दिया है। ये काफ़ी अच्छी बात है। मतलब आप सोचिए कि यहाँ पे इंडिया में तो मतलब ऐसा कहा गया है कि ये चीज़ जल्दी नहीं होने वाली है, तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि भाई जुलाई में हो जाए या फिर अगस्त में हो जाए या फिर सितंबर में हो जाए। तो ये एक अच्छा डिसीजन इसलिए भी है कि वो डोजेस को मैन्युफैक्चर ज़्यादा कर रहे हैं, एक्सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, सारे डोजेस को कंज्यूम कर रहे हैं। तो एक टाइम ऐसा आएगा जब इंडिया में केसेस हो गए और यूएस जो है वो फ्री हो जाएगा। तो ये अच्छा यही मॉडल है कि अभी सबको वैक्सीन देना ज़रूरी है, तभी जाके सिचुएशन जो है वो कंट्रोल में आएगी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट के ऊपर जो जुड़ा हुआ है हमारे हेल्थ मिनिस्टर साहब हर्षवर्धन जी से। उनका कहना है कि पंजाब में जो केसेस आ रहे हैं उसमें से 80 परसेंटेज ऑफ केसेस यूके वेरिएंट के हैं। तो ये एक बुरी बात है। जो पहले वेरिएंट थे वो इतने ज़्यादा स्ट्रांग नहीं थे, अब स्ट्रांग है। मोर्टेलिटी रेट भी बढ़ रहा है, हॉस्पिटलाइजेशन रेट भी बढ़ रहा है। तो अभी के टाइम में प्रिकॉशन जो है वो मैंडेटरी है। और ये वेरिएंट्स जो है उसमें क्या होता है कि मान लीजिए आपकी, आप पहले भी एक्सपोज हो चुके हो, आपके बॉडी में एंटीबॉडीज़ है, लेकिन ये वेरिएंट ही अलग है, तो दिक्कत जो है वो फिर से सभी लोगों को आ रही है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट के ऊपर जो जुड़ा हुआ है एक्सपोर्ट के साथ। तो यहाँ पे इंडिया जो है वो डेफिनेटली अब ग्लोबल वैक्सीन सप्लाई को कम करेगा, क्योंकि अब जो है डोमेस्टिक नीड भी बढ़ गई है। मतलब फर्स्ट जो फेज़ था ना उसी में ऐसा हो सकता था कि 45 प्लस सभी एलिजिबल है, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं किया गया। फर्स्ट 60 प्लस को किया गया, उसके बाद 45 प्लस को मोर्टेलिटी को ऐड किया गया, अब 45 प्लस को ऐड किया गया है। तो क्यों? क्योंकि ताकि वैक्सीन एक्सपोर्ट हो पाए थोड़ी बहुत, उसकी ज़रूरत थी भी सही, और अगर हम कहें नहीं थी तो यहाँ पे फर्स्ट फेज़ में जो है ये सारे ग्रुप्स कवर हो जाते, लेकिन अब जो है वो डेफिनेटली धीरे धीरे कम होगा। नेक्स्ट अपडेट की बात करते हैं जो जुड़ा हुआ है यूरोपियन मेडिसिन एजेंसी के एक ऑफिशियल के साथ। तो उन्होंने जो है वो डायरेक्टली लिंक किया हुआ है एस्ट्राजेनेका वैक्सीन एंड थ्रोम्बोसिस को। थ्रोम्बोसिस मतलब Blood Clotting का जो प्रॉब्लम है उसे थ्रोम्बोसिस कहा जा रहा है। तो यहाँ पे हो तो रहे हैं, और यहाँ पे एक क्वेश्चन मैं आप सभी से भी पूछना चाहूँगा कि इंडिया में क्यों ऐसा एक केस भी नहीं आया है, एक भी केस सामने नहीं आया है? आपको लगता है कि आए हो गए और सामने नहीं आया है, या फिर आए ही नहीं है? मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइए।
लास्ट अपडेट की तरफ चलते हैं जो जुड़ा हुआ है एस्ट्राजेनेका के साथ। तो यहाँ पे ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका ने कहा है कि रिव्यू अभी भी चल रहा है, अभी तक कोई भी कंक्लूजन पे हम नहीं पहुँचे हैं। ये जो ब्लड क्लॉटिंग का इश्यू है उसे हम रिव्यू कर रहे हैं। जैसे ही कोई अपडेट आएगा डेफिनेटली मैं आप सभी को बताऊंगा। आशा रखता हूं आज का corona vaccine का अपडेट वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। यहाँ तक वीडियो को दिखाए तो लाइक का बटन तो बनता है, लाइक कर दो, वीडियो को कर दो शेयर। आप सभी से मुलाकात होगी कल के वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।